जय हिंद दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। तो दोस्तों, बहुत सारे लड़के का यही प्रॉब्लम आ रहा है कि जब वो लड़के अपना डीसी अप्लाई कर रहे हैं या Watch Keeping सर्टिफिकेट अप्लाई कर रहे हैं तो ऐसा मेल उनको आ रहा है, ठीक है। तो लड़के को प्रॉब्लम हो रही है कि भैया ऐसा मेल आ रहा है तो हम लोग क्या करें और ऐसा सिचुएशन में हम लोग को क्या करना चाहिए, ठीक है। तो इस सिचुएशन में हम लोग यही देखेंगे कि भैया अगर आपके पास ऐसा मेल आना चाहिए तो आपको फर्स्ट एक्शन क्या लेना चाहिए, ठीक है। तो घबराने की बात नहीं है, अगर आप प्रॉपर तरीक़ा से काम करेंगे, प्रॉपर तरीक़ा से अपना डॉक्यूमेंट डीजी शिपिंग के वेबसाइट पर अपलोड करेंगे तो आपका Watch Keeping सर्टिफिकेट या डीसी जो भी आप अप्लाई किए हैं आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत अच्छी तरीक़ा से आपका डीसी जनरेट हो जाएगा या Watch Keeping सर्टिफिकेट जनरेट हो जाएगा। तो ऐसा अगर मेल आपके पास आ रहा है, dear sir for rating forming part of a navigation watch, photo and time and date remove it, please upload form side photo, formal side photo seventy percent facial area, white background, horizontal format E T C, ठीक है। कहने का मतलब है कि जो डीजी शिपिंग वेबसाइट पर आपने जो फ़ोटो अपना अपलोड किया है वो फ़ोटो सही नहीं है। फ़ोटो कैसा अपलोड करना है तो पहले आपको अपना फ़ोटो खिंचवाने के लिए वाइट शर्ट पहनना है और अगर टाई हो तो मच बेटर है, वाइट शर्ट पहन लेना है और पूरा सेव क्लीन सेव होना चाहिए आपका, सेविंग कर लेना है पूरा और वाइट शर्ट पहन लेना है। और अपने नज़दीक में जो डिजिटल फ़ोटो स्टूडियो है जहाँ पर फ़ोटो वगैरह बनता है वहाँ पर आपको जाना है और फ़ोटो कैमरा जो फ़ोटो मैन होगा उसको बोलना है कि भाई हमारा जो फ़ोटो है वो फ़ोटो बनाओ चालीस गुणे तीस, यानी चालीस गुणे तीस साइज़ का होना चाहिए, ठीक है। वो आपको समझा देगा कि चालीस गुणे तीस साइज़ का होना चाहिए और जो फेशियल कवर होना चाहिए वो सेवेंटी परसेंट होना चाहिए, ठीक है। और जो पीछे का बैकग्राउंड होना चाहिए वो वाइट होना चाहिए, ठीक है। ऐसा फ़ोटो आप क्लिक करें और क्लिक करने के बाद फ़ोटो री अपलोड करें, ठीक है। फ़ोटो री अपलोड कैसे करना है इस पर मैंने वीडियो बना दिया, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप यूट्यूब पर सर्च कर लीजिएगा कि डीजी शिपिंग साइट पर फ़ोटो री अपलोड कैसे करें, वीडियो आ जाएगा, देख देख के आप कर लीजिएगा, ठीक है। तो अगर आपको सिर्फ फ़ोटो री अपलोड करने के लिए बोल रहा है तो वैसा ही फ़ोटो खिंचवा के तभी आपको अपलोड करना है, ठीक है। दो नंबर इनका मिस्टेक किया हुआ, एक तो फ़ोटो इन्होंने गलत अपलोड किया है, दूसरा का kindly verify your the TAR book by authorise signatory of the RPSL company. देखिए ज़्यादातर प्रॉब्लम Watch Keeping में यही आती है। पहला तो अगर आपने डीसी अप्लाई किया है तो फोटो आपने गलत किया है तो Watch Keeping नहीं आएगा, आपको ऐसा मेल आएगा तो जैसे ही आप अपलोड कर देंगे तो विद इन सेवन डेज या कुछ दिन के बाद आपका डीजी डीसी जनरेट हो जाएगा, यानी डेंजरस सर्टिफिकेट। लेकिन अगर आपने टारबुक में प्रॉब्लम किया है तो टारबुक में आपको मेल आएगा kindly verify your the TAR book authorise signatory of the RPSL company.
जिस आरपीएसएल कंपनी के थ्रू आप जहाज़ ज्वाइन किए हैं वहाँ पर आपने जो सिग्नेचर करवाया हुआ है, तो जो आरपीएसएल कंपनी है ना, उस आरपीएसएल कंपनी के जो ऑथराइज पर्सन होते हैं उनका सिग्नेचर भी डीजी शिपिंग के साइट पर अपलोड होता है। तो जो आदमी आपके टारबुक में साइन किया ऑथराइज पर्सन और जो डीजी शिपिंग के साइट पर शिपिंग कंपनी का ऑथराइज पर्सन का सिग्नेचर है, वो दोनों मैच होना चाहिए, तभी आपका टारबुक वो क्या करेंगे तो जनरेट करेंगे। तो इन्होंने क्या बोला है, kindly verify the TAR book by the authorise signature by the RPSL company. तो आप अपने इस सिचुएशन के लिए देखिए, इस सिचुएशन के लिए तो आप तो खुद से कर सकते हैं, ठीक है, या आप यूट्यूब पर वीडियो देखकर एक नंबर जो आपका प्रॉब्लम है ये तो आप खुद से कर सकते हैं, लेकिन ये verify your the TAR book authorise signature by the RPSL company आप खुद से नहीं कर पाएंगे। ये आप जिस आरपीएसएल कंपनी के थ्रू गए हैं उस कंपनी के ऑफिस में आपको विजिट करना पड़ेगा, या जिस एजेंट के थ्रू गए हैं उनको आपको ये बोलना पड़ेगा कि देखिए ऑथराइज पर्सन का सिग्नेचर का वेरीफाई करने के लिए बोल रहा है, हमको क्या करना पड़ेगा। तो अगर पॉसिबल हो तो अगर आप शिपिंग कंपनी के ऑफिस में चले जाएंगे जिस कंपनी के थ्रू आप गए हैं तो आपका काम हो जाएगा। अगर पॉसिबल नहीं हो तो जिस एजेंट के थ्रू गए हैं उससे बात कीजिए, वही आपका करेंगे तो होगा। Company please upload the company authorise letter attach with the TAR book PDF. और जो आपको सिग्नेचर करके देंगे, वेरीफाई करके देंगे ऑथराइज पर्सन जो होंगे, तो उसका जो लेटर होगा उसके साथ टारबुक के साथ फिर से अटैच करना होगा और अटैच करके फिर से आपको री अपलोड करना पड़ेगा टारबुक, तभी जाकर आपका Watch Keeping सर्टिफिकेट इशू होगा। अदरवाइज आप इसी तरह बैठा रहिएगा तो इशू नहीं होगा। दूसरा कंडीशन में क्या आ रहा है कि लड़के मान लीजिए कि फ़ोटो अपलोड कर दिए, सिग्नेचर अपलोड कर दिया और सिग्नेचर अगर वेरीफाई नहीं हुआ तो डीजी शिपिंग अपने ऑफिस में बुला लेता है, ठीक है, डीजी शिपिंग अपने ऑफिस में बुला लेंगे। तो डीजी शिपिंग जब अपने ऑफिस में बुला रहा है तो बहुत सारे लड़के घबरा जा रहे हैं कि भैया कुछ गलती तो नहीं हो गया है, कोई बात तो नहीं होगी, हमको डीजी शिपिंग के ऑफिस में बुलाया गया है कि हमारा टारबुक नहीं आएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। तो देखिए आप बार बार गलत अपलोड कर रहे हैं कोई भी चीज़ तो डीजी शिपिंग को हो सकता है कि लगे कि भैया ये सारी चीज़ें ये लग रहा है कि रॉन्ग कर रहा है, ठीक है, या फ्रॉड कर रहा है या फेक है ये सब, माने ऐसा शक हो सकता है। हम नहीं बोल रहे हैं कि भाई होगा। मान लीजिए कि आप ही अगर कोई वेबसाइट खोलें और उस पर बार बार रॉन्ग चीज़ें अपलोड कर रहा है कोई कैंडिडेट, तो आप समझ जाएंगे कि भैया ये गलत आदमी है, चाहे इसको समझ में नहीं आ रहा है तो इसको काम करो अपने पास बुला लो। तो डीजी शिपिंग क्या करता है कि आपको मेल के थ्रू इन्फॉर्म कर देता है कि भाई आप अपना सारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो भी चीज़ें हैं आप सब लेके डीजी शिपिंग के ऑफिस में आ जाइए। आप वहाँ पर डीजी शिपिंग के ऑफिस में जाएंगे, वहाँ पर सारा वो डॉक्यूमेंट आपको फिजिकली चेक होगा, अगर सारा चीज़ सही हुआ तो आपका वहीं से अप्लाई करके आपका जो भी प्रॉब्लम होगा आपको बता देंगे और आपका सर्टिफिकेट वगैरह जो Watch Keeping वगैरह है वो इशू कर देते हैं, ठीक है। तो घबराने की बात नहीं है। ये अगर आपके पास मेल आए तो जो मैंने बताया वैसा वैसा आप तरीका अपनाइए। अगर आपको डीजी शिपिंग के तरफ ऑफिस में बुलाने का मेल आता है तो सारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आप डीजी शिपिंग के ऑफिस में चले जाइए, आपका जो भी सॉल्यूशन होगा वो आपको बता देंगे, ठीक है। तो यही एक छोटी सी वीडियो है। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई मिस्टेक हुआ हो तो कमेंट करें ताकि मैं इसे सुधारूं, ताकि कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन किसी के पास ना पहुंचे। तो thank you so much for watching this video. Thank you everyone.